ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं Born To Invest YouTube channel. इस वीडियो में marico का शेयर का जो है fundamental analysis करेंगे, बाद में technical analysis करेंगे, सो आपको आइडिया आ सके ये शेयर कैसा है और कहाँ आप बाय कर सकते हो। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो पहले इस कंपनी के हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं, बाद में हम क्या है कि इस कंपनी के टेक्निकल और fundamental analysis देखेंगे। तो जो प्रमोटर के पास होल्डिंग है वो 59.60 होल्डिंग प्रमोटर के पास है, बाद में एफ I S 24.9% की होल्डिंग एफ I S के पास है, बाद में म्यूचुअल फंड तो 4.12% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है। बाद में जो प्लेज प्रमोटर होल्डिंग तो उसका कोई चक्कर नहीं है, मतलब प्लेज प्रमोटर होल्डिंग जीरो है, मतलब जो आप शेयर होल्डिंग देख रहे हो तो उसमें भी कोई आपको दिक्कत नहीं दिखाई दे रही है। अब हम इस कंपनी के fundamental analysis करते हैं, तो चलिए अब चलते हैं fundamental analysis की ओर। तो इस कंपनी में हम बैलेंस शीट में हम रिजर्व एंड डेप्ट देखेंगे क्या होता है उसमें देखेंगे। तो reserve year to year increase होना चाहिए, तो आप देख रहे हो तो रिजर्व तो ईयर टू ईयर इंक्रीज हो रहा है, तो ये एक अच्छी बात होती है किसी भी कंपनी के लिए, तो ये पॉइंट आपको पॉजिटिव मिल रहा है। बाद में डेप्ट, डेप्ट आपको year to year decrease mode में चाहिए, तो डेप्ट देख रहे हो टोटल डेप्ट, तो वो भी आपको क्या है कि एक स्टेबल मोड में दिख रहा है। और ये डेप्ट इतनी ज्यादा भी नहीं है कि कंपनी के ऊपर आपको इफेक्ट होती हुई दिखे, क्योंकि जो लास्ट ईयर था उसमें आपको 349 की इसकी क्या है कि डेप्ट आई थी ये करोड़ में, तो इतनी ज्यादा इफेक्ट भी नहीं है। लेकिन आप देख रहे हो तो पिछले 5 ईयर में ये स्टेबल ही रहा है, पिछले 5 ईयर में ना तो इतनी ज्यादा बढ़ गई है ना ये इसने डिक्रीज की है। तो जो ये दो पॉइंट है रिजर्व एंड डेप्ट, ये मेरे को नॉर्मल रख ले, कोई इसमें दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है। अब हम ईयर टू ईयर रिजल्ट में देखेंगे क्या इसके प्रॉफिट एंड लॉस है, क्या इसकी सेल्स है। तो अब हम आ चुके हैं ईयर टू ईयर रिजल्ट के ऊपर। तो यहाँ हम नेट सेल्स पहले देख लेते हैं। तो नेट सेल्स क्या होना चाहिए, नेट सेल्स आपका ईयर टू ईयर इंक्रीज होना चाहिए। तो आप पिछले 5 ईयर में देख रहे हो तो नेट सेल्स आपका ईयर टू ईयर इंक्रीज हो रहा है, तो मतलब ये किसी भी कंपनी के लिए एक अच्छी बात होती है। तो नेट सेल्स इंक्रीज हो रहा है। बाद में हम पीएल बिफोर टैक्स देख लेते हैं, तो पीएल बिफोर टैक्स क्या होना चाहिए, ईयर टू ईयर इंक्रीज होना चाहिए। तो ये भी आपका ईयर टू ईयर इंक्रीज हो रहा है, मतलब क्या हुआ, ये भी एक कंपनी के लिए अच्छी बात होती है। बाद में हम इसका नेट प्रॉफिट देख लेते हैं, तो इसके लिए मेरे को स्क्रॉल करना पड़ेगा, तो मैं स्क्रॉल कर लेता हूँ। तो जो नेट प्रॉफिट होता है वो कोई भी कंपनी में ईयर टू ईयर इंक्रीज होना चाहिए। तो नेट प्रॉफिट जब भी मैं देख रहा हूँ तो आपको इसमें एक year to year increase side देखने को मिल रही है, तो ये भी किसी भी कंपनी के लिए अच्छी बात होती है। बाद में इसके बाद का जो पॉइंट देखेंगे वो इंटरेस्ट देखेंगे। इंटरेस्ट क्या होना चाहिए, ईयर टू ईयर डिक्रीज होना चाहिए। तो इंटरेस्ट में देख रहा हूँ तो ये भी आपको एक स्टेबल मोड में पड़ा हुआ ही दिख रहा है, तो ये भी कोई दिक्कत देने वाली बात नहीं, मतलब इंटरेस्ट इंक्रीज भी इतना ज्यादा नहीं हो रहा है। तो हमने इतने सारे पॉइंट देखे, जो मेन मेन पॉइंट है वही मैंने देखे, तो इसमें मेरे को कोई दिक्कत देने वाली बात नहीं दिख रही। रिजर्व देखा वो भी नॉर्मल अपसाइड देखने को मिला था, डेप्ट तो इतनी ज़्यादा थी नहीं, नॉर्मल थी। बाद में हमने नेट सेल्स दिखा, अपसाइड देखने को मिला, इंटरेस्ट वो भी स्टेबल था, कोई इतनी ज़्यादा इफेक्ट नहीं करने वाला है। बाद में क्या है कि नेट प्रॉफिट वो अपसाइड देखने को मिला। तो इन सिंपल marico का fundamental मेरे को अच्छा लग रहा है। और क्या है कि शेयर होल्डिंग में आपको प्लेज प्रमोटर होल्डिंग भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इन सिंपल ओवरऑल देखें तो marico एक अच्छा शेयर अभी हाल फिलहाल हमें दिख रहा है। तो अभी इसमें आपको बाइंग करनी चाहिए, किस लेवल पे करनी चाहिए और कौन से सपोर्ट रहेंगे, कौन से रेजिस्टेंस रहेंगे, वो आप देख लेंगे तो आपको आइडिया आएगा कि आपको कहाँ बाय करनी है और कितने ईयर तक या कितने सालों तक आपको इसको लेके जाना है आगे आने वाले दिनों में। तो अब हम आ चुके हैं marico के चार्ट के ऊपर। तो इसमें आपको एक अपसाइड देखने को मिला, बाद में एक करेक्शन, बाद में अपसाइड, बाद में फिर से एक करेक्शन देखने को मिल रहा है। अभी ये जिस लेवल पे खड़ा है वो लेवल है 338.50। बाद में यहाँ से देखते तो ये ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है, वो तो चार्ट ही आपको बताएगा। एक आइडिया लगा सकते हो कि technical analysis के क्या होगा, क्या इसके सपोर्ट रहेंगे, क्या इसके रेजिस्टेंस रहेंगे। तो जहां से हम खड़े हैं इसके नीचे अगर मेरे को सपोर्ट चाहिए, जहां से मैं लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकूं वो, तो इससे नीचे मेरे को सपोर्ट चाहिए। तो मेरा पहला सपोर्ट होगा ये जोन, जो ये जोन है वही की बात कर रहा हूं मैं। ये जो जोन है वो क्यों, क्योंकि इधर इसने पिछली बार क्या है कि इधर से ये ऊपर गया था, इसीलिए तो ये जोन है वो मेरा 330 से लेकर 325 तक है। तो इसके बीच में मेरे को इन future मिलता है तब भी मैं इसमें बाइंग में कर सकता हूँ। अभी हाल फिलहाल जहाँ से ये अप जा रहा है वो भी इस जोन से भी अप जा रहा है, तो आप इधर से भी बाय कर सकते हो, लेकिन पहले आप अपनी एनालिसिस कीजिए, बाद में कुछ बाय या सेल कीजिए। तो इसके बाद अगर ये इस जोन को ब्रेक करके नीचे चला जाता है तो मेरा दूसरा सपोर्ट कौन सा होगा, तो मेरा दूसरा सपोर्ट होगा ये ट्रेंड लाइन, जो ये ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ की है वो। अगर ये मेरे को अपने ट्रेंड लाइन के पास से भी अप जाता हुआ दिखे तब भी मैं इसमें बाय में आ सकता हूँ। अगर ये इसको भी ब्रेक करके नीचे चला जाता है तब की बात है, लेकिन वो थोड़ा हार्ड है। लेकिन इन future अगर ऐसा होता है तो जो मेरा नेक्स्ट लेवल होगा वो 290 का होगा, मतलब 219 का। अगर ये मेरे को 290 के आसपास भी मिल जाता है तब भी मैं इसमें बाय में आ सकता हूँ लॉन्ग टर्म के लिए। बाद में अगर इधर से ये अप जा रहा है तो देखो मान लेते हैं कि बड़ी ग्रीन कलर की कैंडल बना दी है, इधर बीच में एक अनडिसीजनल कैंडल भी है, तो अगर ये शायद इधर से अप जाए तो मेरा पहला रेजिस्टेंस कौन सा होगा, तो मेरा पहला रेजिस्टेंस होगा 350 का लेवल। अगर ये 350 के लेवल से अगर ये नीचे आने का कोई साइन देता है तब आप इसमें सेल में आ सकते हो, लेकिन प्रॉपर सेल सिग्नल मिलने के बाद अगर शायद हो सकता है क्योंकि ये इसका रेजिस्टेंस लेवल है तो यहाँ ये रिट्रेस भी करे या मतलब साइडवे भी हो जाए, तो आपको प्रॉपर देखने के बाद ही कुछ आइडिया आएगा। बाद में अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है तो जो मेरा नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगा वो होगा 375, मतलब 375 का लेवल। अगर इधर मेरे को वहां से भी कोई सेल साइड का सिग्नल देता है तब भी मैं वहां से नीचे आ सकता हूँ, लेकिन आपका लॉन्ग टर्म व्यू है तो वहां आप रह सकते हो। लेकिन आप अगर ट्रेडिंग के लिए लिए हो, पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए लिए हो, तो आप इधर एग्जिट हो सकते हो जब आपको ऐसा सेल साइड सिग्नल मिले तब। बाद में अगर ये इसको भी ब्रेक करके ऊपर निकल गया तो मेरा third and important resistance level होगा, वो होगा 400 का। अगर ये मेरे को लाइफ टाइम हाई के पास कोई ऐसा रिवर्सल पैटर्न बना के नीचे आने का साइन दिया तो मैं इसमें सेल में आ सकता हूँ या अपनी पोजीशन क्लोज कर सकता हूँ। लेकिन देखना पड़ेगा वहाँ आपको क्या हो रहा है, ऑल ओवर शेयर कैसा परफॉर्म करा है वो सब। अगर ये इसमें आपको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है आने वाले दिन में तब आप इसमें बाइंग पोजीशन बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक अच्छा शेयर है लॉन्ग टर्म के लिए। तो अगर मेरे को ये लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए तो मैं कहाँ पे बाय करूंगा, तो नॉर्मल बात है ये मेरे जोन के आसपास मेरे को कहीं मिले वहां मैं बाय करूंगा। बाद में अगर ये मेरे को अपनी सपोर्ट लाइन, जो राइजिंग सपोर्ट लाइन बोलते हैं, वहां पे भी मिल जाए तब भी मैं इसमें बाइंग में आ सकता हूँ। तो ये था मेरी ओर से marico में टेक्निकल एंड fundamental analysis. और दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। अगर आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना।